देश में पेट्रोल डीजल की महँगाई से परेशान लोगों को अब राहत मिल सकती है। भारत में पहली बार सीएनजी से चलने वाली बाइक की लॉन्चिंग की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। Bajaj auto CNG fuel से चलने वाली एंट्री लेवल मोटरसाइकिल लॉन्च कर सकती है। सीएनबीसी को दिए एक इंटरव्यू में कंपनी के एमडी bajaj ने इस ओर इशारा किया। bajaj ने कहा कि सीएनजी मोटरबाइक्स खरीदने और ईंधन दोनों लिहाज से सस्ती होंगी। ये उन बायर्स को अट्रैक्ट कर सकती हैं जो हाई पेट्रोल प्राइस अफोर्ड नहीं कर सकते। पेट्रोल डीजल के बड़े दामों ने हर किसी के होश उड़ा रखे हैं। पिछले कई महीने से ईंधन के दाम सौ रुपये से नीचे नहीं आ रहे हैं। ऐसे में अब नई कार बाइक खरीदने वाले लोग वैकल्पिक ईंधन की ओर रुख कर रहे हैं। लोगों के इस बदलते ट्रेंड को देखते हुए ऑटो कंपनियाँ भी अब अपने उत्पादों में बदलाव कर रही हैं। अब देश की एक नामी कंपनी सीएनजी से चलने वाली बाइक लॉन्च करने पर गंभीरता से विचार कर रही है। दावा है कि इस बाइक के लॉन्च होते ही ईंधन का खर्च केवल आधा रह जाएगा। सीएनबीसी को दिए एक इंटरव्यू में bajaj auto के एमडी राजीव bajaj ने इस बारे में संकेत दिया। उन्होंने कहा कि 100 घन सेंटीमीटर लेवल के वे खरीदार, जो कोरोना काल में नौकरी छूटने के बाद दूर हो गए थे, वे अब वापस नहीं आ रहे हैं। इसकी वजह यह है कि अब नए खरीदार ईंधन की बचत करने के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल की ओर बढ़ रहे हैं। ऐसे में त्योहारी सीजन में entry level internal combustion engine bike 100 घन सेंटीमीटर की बिक्री में बढ़ोतरी की उम्मीद नहीं है। bajaj ने कहा कि पेट्रोल डीजल की बड़ी कीमतों से परेशान लोगों के लिए सीएनजी मोटरबाइक्स एक बढ़िया विकल्प हो सकती हैं। ये बाइक खरीदने और ईंधन में बच दोनों लिहाज से सस्ती होंगी। इन बाइकों के लॉन्च होने के बाद ईंधन की कीमत में 50 प्रतिशत तक की कमी आ सकती है। उन्होंने संकेत देते हुए कहा कि अगर bajaj इस स्कीम पर काम करता है तो cng bike बनाने वाली वह भारत की पहली कंपनी होगी। बताते चले कि bajaj कंपनी से पहले सरकार ने भी देश में दोपहिया वाहनों को सीएनजी पर चलाने की कोशिश की थी। इसके लिए एक पायलट प्रोग्राम शुरू किया गया। इसके तहत फूड डिलीवरी करने वाले कुछ कंपनियों ने सीएनजी से चलने वाले पावर्ड होंडा एक्टिवा का इस्तेमाल किया था। हालाँकि यह प्रोजेक्ट ज्यादा आगे नहीं चल पाया। अब अगर bajaj कंपनी इसमें कामयाब हो जाती है तो इससे लोगों को काफी फायदा होगा।